हेलो दोस्तों, मैं हूं वैभव प्रकाश और स्वागत करता हूं आपका इस पर्टिकुलर सेशन में जहां पे कि हम लोग criminal law को फाइनली एंड करेंगे। आ, और इस टॉपिक में जैसा कि मैंने आपको पिछले क्लास में भी बताया था, इस टॉपिक में हम लोग बात करेंगे एंड कवर करेंगे एसेंशियली दो चीज़ों को। वन वुड बी जो कि कुछ क्राइम्स हैं जो कि कमिट किए जाते हैं अगेंस्ट द स्टेट या फिर नेशन कह लो, अपने देश के अगेंस्ट, ठीक है। And secondly some crimes which are committed in a marriage. So these are the two types or two classifications of offenses that we will be covering in today's class. Okay. तो सबसे पहले बात करते हैं आ, कि ऐसे कोई ऑफेंसेस जो कि आप कमिट करते हो अगेंस्ट द स्टेट। ओके, ये chapter six of Indian Penal Code के अंडर दिया गया है एंड ये एक बहुत ही कंट्रोवर्शियल ऑफेंस भी है जिसका नाम है sedition. Why do I say that this is controversial is because देखो ये वाला ऑफेंस जो है वो 1860 में लिखा गया था at a time when British were ruling upon us. Okay, तो अब उन्होंने इसको लिखा था, इस प्रोविजन को लिखा था इस पॉइंट ऑफ व्यू से कि जो हमारे रेवोल्यूशनरी लीडर्स थे वो रेवोल्यूशनरी लीडर्स को के स्पीच को you know रोकने के लिए, उनको जेल में डालने के लिए कोई तो प्रोविजन होना चाहिए ना लॉ में। आप सिविलाइज सोसाइटी कह रहे हो कि you know we are building a civilized society, तो ऐसा कुछ होना चाहिए ना कि देखो आप अगर ऐसा करोगे तो हम आपके साथ ऐसा करेंगे, हम आपको जेल में डाल देंगे। तो ऐसा कैसे कर सकते थे, on on what grounds would they have done it? तो इसीलिए उन्होंने एक लॉ बना दिया, लॉ ऑफ सिडिशन। तो लेकिन अब देखो जो हमारे फ्रीडम फाइटर्स थे वो हमारे लिए रेवोल्यूशनरीज हैं, फ्रीडम फाइटर्स हैं, अच्छे लोग हैं, महान लोग हैं, हम उनको शहीद और मार्टर के नाम से जानते हैं, उनको रेफर करते हैं, आज भी आज भी हम उनके बारे में पढ़ते हैं, ठीक है। लेकिन अब अगेन ये थोड़ा अनपॉपुलर बात है, लेकिन इसको गलत कॉन्टेक्स्ट में बिल्कुल मत लेना। Now look at from the perspective of the British people. British लोगों के लिए जो लोग की हुकूमत थी उस समय इंडिया में, जो कि गलत थी, नहीं होनी चाहिए थी, लेकिन वो फैक्ट है, रियलिटी है, करेक्ट। तो अब जो ब्रिटिश लोगों के पर्सपेक्टिव से देखो तो ये जो हमारे फ्रीडम फाइटर्स हैं, रेवोल्यूशनरी लीडर्स हैं, जिनको हम इतने हाई रिगार्ड में रखते हैं, वो तो उनको हाई रिगार्ड में नहीं रखेंगे। उनके लिए तो वो you know क्रिमिनल्स हैं जिनको जेल के अंदर ही होना चाहिए। तो इसीलिए ये काफी कंट्रोवर्शियल ऑफेंस है कि आपने उन उस प्रोविजन को रखा हुआ है जो कि ब्रिटिश यूज करती थी। तो अब इंडिपेंडेंट इंडिया में इसका काम क्या है?
ठीक है, तो अब इंडिपेंडेंट इंडिया में जब देखा जाता है तो कई बार गवर्नमेंट जो है वो इस प्रोविजन का बहुत बार मिसयूज करते हुए भी जो है वो पाई गई है कि अगर कोई गवर्नमेंट का क्रिटिसिज्म कर रहा है तो उसके ऊपर सिडिशन के चार्जेस जो है वो लगा देते हो। तो एक बार देखते हैं कि ये 124 ए जो है वो क्या बोल रहा है, सिडिशन को कैसे डिफाइन कर रहा है। सो इट एसेंशियली मींस कि यू ब्रिंग हेट्रेड और कंटेम्प्ट अगेंस्ट द गवर्नमेंट और you excite disaffection towards the laws established by the government. अब देख रहे हो ये कितना लूजली ड्राफ्टेड है। यू ब्रिंग हेट्रेड, मैं कुछ अगर मान लो मैं आज गवर्नमेंट को क्रिटिसाइज कर रहा हूं तो कल को आप आके बोलोगे कि I am trying to bring hatred against the government of India. तो मेरा क्रिटिसिज्म जो है वो कंस्ट्रक्टिव वे में भी हो तो भी, जैसे कई सारे, अ, यू नो, अभी जब कोविड का टाइम चल रहा था तो कई सारे लोगों ने रिपोर्ट किया कि भाई उत्तर प्रदेश में जो है डेड बॉडीज को ऐसे ऊपर से फेंक दिया जा रहा था। यू नो, कई सारी वीडियोस जो है वो सामने आई जहाँ पे ऐसा दिखा कि यू नो लोगों को उठा के फेंका जा रहा है, डेड बॉडीज को, अ, यू नो नदियों में फेंक रहे हैं। तो ये जब रिपोर्टिंग हुई तो उनके ऊपर नेशनल सिक्योरिटी एक्ट लगा दिया गया, जर्नलिस्ट्स के ऊपर सिडिशन का लॉज जो है वो चार्जेस लगा दिया गया कि आप जो है, अ, इंडिया की छवि खराब कर रहे हो। बट अगेन छवि नहीं खराब कर रहे, वो तो अपना काम कर रहे हैं, वो तो बता रहे हैं कि गवर्नमेंट का क्या फेलियर हुआ है। गवर्नमेंट को कंस्ट्रक्टिवली क्रिटिसाइज करना जो है वो कब से ऐसा हो गया कि हम ऐसा कहने लगे कि यार ये तो हम गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अगेंस्ट ही होके, अ, बात कर रहे हैं। तो इसीलिए ऐसे इतने लूजली ड्राफ्टेड वर्ड्स जो है ना ऑफेंस के अंदर, ये सही फिट बैठते नहीं है एंड इसीलिए काफी ज्यादा कंट्रोवर्शियल है। You bring contempt against the government of India, contempt का मतलब हो गया कि आप अगेन वही बात है कि, अ, आप मानना नहीं चाह रहे हो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया क्या कह रही है, क्या करना चाह रही है, या यू एक्साइट डिसअफेक्शन, आप लोगों को भड़का रहे हो कि भाई गवर्नमेंट से डिससेटिस्फाइड रहो। तो अगर मान लो मैं एक न्यूज़पेपर आर्टिकल लिखता हूं जिसमें मैं, अ, हाईलाइट करता हूं कि यू नो, अ, 2010 से 2014 की जो सरकार थी यूपीए 2, अ, उसमें क्या प्रॉब्लम थी, 2014 से 2018 में क्या प्रॉब्लम थी, 2019 से अभी तक क्या, अगर मान लो मैं ऐसे एक न्यूज़ आर्टिकल लिखता हूँ हाईलाइटिंग कि भाई क्या प्रॉब्लम्स है लास्ट 3-4 गवर्नमेंट्स में, तो, तो फिर आप बोलोगे कि I am trying to, uh, bring in disaffection towards the government. आप ये भी देखो कि गवर्नमेंट ने कितना अच्छा काम किया है। ठीक है, मेरा वो आर्टिकल लिखने का पॉइंट ही नहीं है मेरे को अच्छा काम पॉइंट आउट करना है। मेरा पॉइंट है, मैं ब-, ये बताना चाह रहा हूं कि गवर्नमेंट ने क्या गलत किया है, जो कि मेरा अधिकार है, क्योंकि मेरे पास फ्रीडम टू स्पीच है। हम, अ, ब्रिटिश रूल्ड इंडिया में तो रह नहीं रहे कि हमको बोलने का बोलने की आज़ादी नहीं है। अ, नाइनटीन वन ए जो आर्टिकल है हमारा संविधान का, जो कि हमें freedom of speech and expression देता है, तो वो Again that is something which guarantees कि बॉस ठीक है, आप वो बात कर सकते हो, आप कंस्ट्रक्टिवली क्रिटिसाइज कर सकते हो, लेकिन वो यहाँ पे सिडिशन के अंडर फॉल कर सकता है। तो इसीलिए ये जो है वो थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है। तो सिडिशन जो है वो वर्ड्स, साइंस या विजिबल रिप्रेजेंटेशन इन किसी भी तरीके से, तो अब वर्ड्स जैसे मान लो आपने बोल दिया या लिख दिया, साइंस जो है वो आपके कुछ सिग्नल्स हो सकते हैं, विजिबल रिप्रेजेंटेशंस में इवन कार्टून्स आए हैं for that matter. West Bengal government ने कार्टूनिस्ट को भी you know वो किया था, सिडिशन के लिए चार्ज कर दिया था when he had made some caricature of Mamata Banerjee the chief minister. तो इस तरीके से you know sedition जो है वो काफी ज्यादा प्रॉब्लमैटिक है in in the sense where the person can be punished under this section, जहां पे कि आपका इंटेंशन जो है वो नेसेसरी नहीं है, ठीक है, आपका इंटेंशन कुछ भी हो वो आपको सिडिशन के अंडर चार्ज कर सकते हैं, ठीक है। तो आप या तो हेट्रेड लेके आओ, कंटेम्प्ट लेके आओ, एक्साइट करो या अटेम्प्ट करो डिसअफेक्शन एक्साइट करने का टुवर्ड्स द गवर्नमेंट और laws established by the government, तो आप जो है वो जेल जा सकते हो अंडर सिडिशन। नाउ इसको बहुत ज्यादा कहा जा रहा है कि भाई इसको चेंज किया जाना चाहिए and this is something which should, और इसको लॉ बुक्स में नहीं होना चाहिए, but as of now even the proposed new criminal law जो है, uh, जो नया criminal law है जिसको अभी प्रपोजल दिया गया है जो कि लोकसभा में अभी पास हुआ है, तो इवन इन दैट अगर हम देखें तो इस ऑफेंस को रिटेन करके रखा गया है, इसको हटाया नहीं गया है। आइडली हटना चाहिए बिल्कुल, बट इसको एज ऑफ now तो अभी रखा गया है, ठीक है। अब देखो सेक्शन जो है ना वो डिफाइन नहीं करता है कि डिसअफेक्शन क्या है या हेट्रेड क्या है, ये बस गवर्नमेंट के ऊपर है कि वो किस स्टेटमेंट को आपके डिसअफेक्शन समझ ले और हेट्रेड समझ ले। तो इसीलिए जब भी आपको ऐसा कोई फैक्चुअल क्वेश्चन सिडिशन के ऊपर आएगा तो बहुत ही आम इंसान की तरह सोचना कि वो जो स्टेटमेंट दिया हुआ है क्या वो कोई हेट, क्या वो हेट स्टेटमेंट है, क्या वो ऐसा है कि वो डिसअफेक्शन दिखा रहा है या वो एक्साइट कर रहा है लोगों के, के लिए कि तुम भी डिससेटिस्फाइड हो जाओ गवर्नमेंट से। तो बहुत आम इंसान के पर्सपेक्टिव से जो है उसको सोचना, ठीक है। अब देखो जैसे एक्सप्लेनेशन वन जो है वो दिया है कि disaffection includes disloyalty and the feeling of enmity. तो अगर आपके अंदर देखो ये ठीक है, अगर मैं कहता हूं कि आप अपने को देश का दुश्मन मान रहे हो या आप अपने देश के लिए लॉयल नहीं हो, आप गद्दार हो अपने देश के लिए, तो ऐसे केसेस में अगर आप कहते हो तो मैं बोलता हूं हाँ ठीक है सिडिशन लगना चाहिए, ये गलत है, हर everyone should be loyal to the country, मैं बिल्कुल मानता हूं।
लेकिन बाकी बहुत ही ज्यादा वेग और जेनरिक और जनरल टर्म्स है। जैसे महाराष्ट्र में फॉर दैट मैटर हुआ था where there were two girls जिन्होंने आ, कुछ तो क्रिटिसाइज कर दिया गया था जब आ, बाला साहब ठाकरे की डेथ हुई थी, तो उस समय पूरे महाराष्ट्र को बंद किया गया था, ठीक है। तो दो लड़कियों ने कुछ फेसबुक पे मैसेज वगैरह जो है वो पोस्ट कर दिया था, ट्विटर पे कुछ पोस्ट कर दिया था, कंसिडरिंग कि यू नो काफ़ी दिक्कत हो रही है, आ, पूरा स्टेट को ही बंद कर दिया गया है, तो उनने कुछ ऐसे मजाक में लिख दिया था कि यार ये क्या ही है and we are facing a lot of trouble, and उन दोनों लड़कियों को यू नो अरेस्ट कर लिया गया था सेडिशन चार्ज के अंडर कि मतलब आप क्रिटिसाइज कर रहे हो कि स्टेट को बंद कर दी है, मुझे तकलीफ हो रही है, मैं like how am I threat to the nation यार, मैं किस किसके अंदर ऐसा भड़का रहा हूँ, डिसअफेक्शन लेके आ रहा हूँ। But again very very loosely drafted, इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि क्या हेट्रेड है और क्या डिसअफेक्शन है कहीं डिफाइंड है नहीं, तो ये ना बहुत मिसयूज होने वाला प्रोविजन भी है। तो जब आप भी कभी बात करो आ, या कुछ बोलो तो बहुत ध्यान रख के बोलना कि आपका इम्पैक्ट अगर थोड़ा वाइड हो जाता है ना तो आप बहुत ज्यादा प्रॉब्लम में पड़ सकते हो। मैं कैसे बचूँगा इसकी मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। These, these are, these are academic thoughts, not my personal thoughts at all, right? ठीक है। सो ऑफेंस, ये जो सेडिशन है इसको चैलेंज किया गया था अंडर आर्टिकल 19(1 है, जो मैं बोल भी रहा था, freedom of speech and expression. लेकिन Kedarnath Singh versus state of Bihar में सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि 124 ए जो है वो कॉन्स्टिट्यूशनल है, वो एक वैलिड एक्सेप्शन है आपका freedom of speech and expression के अगेंस्ट, आप देश के अगेंस्ट जाके काम नहीं कर सकते। तो सुप्रीम कोर्ट ने इसमें यह कहा था, तो इसलिए 124 ए जो है वो एक रीजनेबल रेस्ट्रिक्शन के अंडर आता है of article 19(2 of the Indian constitution, ठीक है। तो अभी भी इसको चैलेंज तो किया ही जा रहा है, बट एज सच अभी तक तो कोई चेंजेस जो है वो मेजर हुए नहीं है। Now the second type of offence against the state is waging the war against the government. अब waging the war against the government क्या होता है? सेक्शन 121 जो है वो डिफाइन करता है कि अगर आप गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अगेंस्ट वॉर को वे, वेजिंग द वॉर का मतलब होता है कि आपने वॉर डिक्लेयर कर दिया, ठीक है, या आपने अटेम्प्ट किया है टू वेज अ वॉर, तो ऐसे केसेस में you would be liable for life imprisonment या फिर you will also be liable for death. तो अब आप अगर मान लो जैसे टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस है, ठीक है, they wage a war against the government of India, तो अगर कोई टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है, फॉर एग्जांपल लश्कर तैयबा की अगर हम बात करते हैं, तो लश्कर तैयबा एलईटी जो है वो एक पाकिस्तान बेस्ड यू नो वो है, uh, पाकिस्तान बेस्ड जो है वो एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है। मान लो लश्कर तैयबा ने इंडिया में अपना कोई मॉड्यूल बना दिया, ठीक है, इंडिया में इसका एक मॉड्यूल है और इसके जो लोग हैं वो लोग इंडिया के इंडियन गवर्नमेंट के अगेंस्ट, जैसे पार्लियामेंट अटैक हुआ, ठीक है, 2001 में पार्लियामेंट के ऊपर अटैक कर दिया था लश्कर तैयबा ने। तो इनने क्या किया कि द आइडिया वाज कि बहुत सारे पार्लियामेंटेरियंस को आ, मारना है, ठीक है, आ, और क्योंकि पार्लियामेंट हमारे डेमोक्रेसी का सबसे बड़ा स्ट्रक्चर था, तो इसीलिए इनने इसी के ऊपर सीधे सीधे अटैक कर दिया। तो ऐसे केस में क्या हुआ कि गवर्नमेंट ने बोला कि नहीं, ये जो है वो गलत बात है और आप ऐसा नहीं कर सकते, you have waged the war against the government of India and you will be accordingly punished. ये बिल्कुल सही सेक्शन है, ये मेरे हिसाब से बिल्कुल कंट्रोवर्शियल नहीं है और ये होना भी चाहिए कि भाई आपको, आप हमारे देश के अगेंस्ट कुछ नहीं कर सकते। Everyone is a nationalist and I am sure कि सबके अंदर देश प्रेम की जो भावना है वो है, और नहीं है तो वो डेवलप होनी चाहिए, right. And it is not necessary that the person has an intention and it is also immaterial कि how many people have committed the offence. तो आपका इंटेंशन है कि नहीं कि गवर्नमेंट टूटे नहीं टूटे, कितने लोग कर रहे हैं, उस सबसे फर्क नहीं पड़ता है। Anyone who is in India, be it an Indian citizen और अ फॉरेन नेशनल, अगर वो इंडियन गवर्नमेंट के अगेंस्ट, अगर वो इंडिया के अगेंस्ट वॉर को, वॉर शुरू कर देता है, तो उस इंसान को सेक्शन 121 के under waging the war against the government of India के लिए हम लोग उसको पनिश कर देंगे, ठीक है। सो ये कुछ दो ऑफेंसेस थे, sedition and waging the war against the government of India, which is which you guys should know at this stage relating to offences against the state. Now let us look at some offences against or in a marriage that happens. तो सबसे पहले आता है बाइगमी एंड एडल्टरी, ठीक है। Now bigamy and adultery, there are two offences जो कि इंस्टीट्यूशन ऑफ मैरिज के बेसिस पे ही आता है। Now we will understand what bigamy is. तो बाइगमी का मतलब होता है कि one person marries someone and then उसका स्पाउस जो है वो लिविंग है। मैं आपको ऐसे लिख के समझाता हूं तो आपको ज्यादा बेटर समझ में आएगा, ठीक है। A and B are married, okay, A and B are married, B is living, number one, and secondly this is a valid marriage, validly ये लोग मैरिड थे। आ, और तीसरा पॉइंट है कि ये लीगली सेपरेट नहीं हुए हैं।
ठीक है, तो ए और बी का लीगल सेपरेशन जो है वो नहीं हुआ है, बी जिंदा है, ये मैरिज जो है वो वैलिड थी और ये लोग लीगली सेपरेट नहीं हुए हैं। Okay, so A and B are spouses, पति पत्नी है। Now what A does is A goes and marries C, ठीक है। तो what the offence that A has committed here is called as the offence of bigamy. कि अगर आपके पति या फिर पत्नी जिंदा है, आपकी शादी वैलिड थी और आप लीगली अभी तक सेपरेट नहीं हुए हैं, तो आप दूसरी शादी जो है वो नहीं कर सकते। अगर आप दूसरी शादी करते हो तो वो एक क्रिमिनल ऑफेंस है जिसको बाइगमी कहा जाता है। अब इस क्रिमिनल ऑफेंस ऑफ बाइगमी के लिए आप किसको, आप कौन करेगा, लाइक किसी को कंप्लेन तो करना पड़ेगा ना, तो the complaint has to be filed by B, कि भाई बी जो है वो है विक्टिम यहां पे। लेकिन आप देखते होगे बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं इंडिया में, कई से कई सारे ऐसे एग्जाम्पल्स हैं जहां पे लोगों ने दो दो तीन तीन शादियां करके रखी हुई हैं। इसके ना दो एक्सेप्शंस हैं। एक तो the exception is personal laws, जहां पे कि मुस्लिम मैन को, हम यहां पे बात कर रहे हैं एक्सेप्शंस की, मुस्लिम मैन जो है he is allowed to have four wives, तो ये चार शादियां कर सकता है, तो ये एक एक्सेप्शन हो गया। Second exception is victim does not complain. तो जैसे मैं वही बता रहा था कि कई सारे आपको ऐसे भी एग्जाम्पल्स मिलेंगे जहां पे, जैसे for example a very famous yester year Bollywood hero, Bollywood actor mister Dharmendra, ठीक है, जो कि सनी देओल एंड बॉबी देओल के फादर हैं और uh, अभय देओल के आई थिंक ताऊ जी या चाचा जी कुछ ऐसे हैं। तो एसेंशियली मतलब comes from a very very important, Hema Malini जो है उनकी सेकेंड वाइफ है और उनकी एक पहली वाइफ है जो कि सनी देओल एंड ईशा देओल एंड नहीं सनी देओल एंड बॉबी देओल की जो मदर है। तो ही is he he married twice. अब वो तो ही इज अ हिंदू, वो तो मुस्लिम भी नहीं है कि उनको चार शादियां जो है वो अलाउ की जाए। तो ये कैसे अलाउ किया गया? तो अगर मान लो मैं सी को कह देता हूं कि ये हेमा मालिनी है, ए जो है वो धर्मेंद्र है, एंड बी जो है वो फर्स्ट वाइफ है। मुझे फर्स्ट वाइफ का नाम नहीं पता तो इसीलिए मैं आपको यहाँ पे फर्स्ट वाइफ लिख दे रहा हूं, ठीक है। तो अब जब तक ये फर्स्ट वाइफ कंप्लेन नहीं करें अपने हस्बैंड के बारे में कि he has committed an offence of bigamy, तब तक स्टेट को क्या मतलब है, ठीक है। क्योंकि this is a crime against और इन अ मैरिज, तो इसीलिए बी का रोल इंपॉर्टेंट है कि बी को जो है वो कंप्लेन करना पड़ेगा, तभी जाके आप ए को जो है वो प्रोसिक्यूट कर सकते हो, अदरवाइज आप नहीं कर सकते, ठीक है। अब एक और चीज, फिर अब कोई लोग ऐसे भी हो सकता है सोचोगे कि जब आप क्या अगर इसके बारे में पढ़ोगे तो आप देखोगे कि ए जो धर्मेंद्र है, ए जो है, उन्होंने कन्वर्ट कर लिया था अपने को इस्लाम में, ठीक है। He converted into Islam and so did Hema Malini convert herself into Islam and उसके बाद उनने शादी की थी। अब पता नहीं वो कितना सच है नहीं है, I don't know, but हाँ ऐसा इंटरनेट पे कहते तो जरूर है। हाँ बट शादी की थी ये जरूर है, ये तो बिल्कुल सही बात है, तो दोनों अग्री भी करते हैं, बच्चे हैं उनके, है ना, दो बेटियां हैं इस शादी से, हेमा मालिनी को और धर्मेंद्र को। सो शादी जरूर हुई है, ये फॉर श्योर है। अब इस्लाम धर्म करके किया था कि नहीं, नाम नहीं चेंज किया या शायद आ, अलग नाम है लेकिन यूज नहीं करते, आ, तो उस हिसाब से तो इवन इवन अगर मान लो आप ना कन्वर्ट कर लेते हो, तो ये सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि बाइगमी से बचने के लिए अगर आप ये सोच रहे हो कि हम कन्वर्ट कर लेते हैं और कन्वर्ट करके हम दूसरी शादी करेंगे तो हमके पास चार शादियां करने का प्रोविजन हो जाएगा। So conversion only for the purpose of marriage जो है वो वैलिड कन्वर्जन नहीं माना जाता है और आपको फिर भी बाइगमी के अंदर प्रोसिक्यूट कर दिया जाता है, लेकिन प्रोवाइडेड वही है कि विक्टिम जो है पहले आपके अगेंस्ट कंप्लेन करे। So this is what the offence of bigamy is all about, ठीक है। उसके बाद एक और ऑफेंस आता है which is called as cohabitation caused by a man deceitfully inducing a belief of a lawful marriage. So basically cohabitation का मतलब साथ में रखना। अगर एक आदमी जो है वो धोखे से किसी औरत को अपने साथ रखता है, उस औरत को ये बिलीफ, ये विश्वास दिला के कि हम दोनों के बीच में लॉफुल शादी हुई है, तो वो भी एक ऑफेंस है। आप बोलोगे ऐसा कैसे ही कर सकते हैं? अगेन इमेजिन द सोसाइटी 1860 में जब ये लॉ लिखा गया था, तो उस समय के टाइम में कैसा था कि विमेन का exposure to the world was very very negligible. तो उस समय शादियां भी बहुत you know basic तरीके से हो जाती थी कि आप एक बार मिले या आप चिट्ठी के ऊपर लिख दिया, माँ बाप ने बोला था कि हाँ शादी हो जाएगी तो आप शादी मान लिए, तो बहुत इस तरीके से भी वो सोसाइटी फंक्शन करती थी। तो अगर ऐसा आप करते हो कि आप बिलीव कराते हो उसको झूठे उस पर कि you know She is married to the man and the object is to cohabit and sexual intercourse, कि आप साथ में रहो और, uh, यू नो सेक्सुअल इंटरकोर्स करो, तो इसको पनिश किया गया है अंडर सेक्शन 493, जो कि 10 साल तक की सजा जो है वो होगी। अब यहाँ पे ये, ये जेंडर न्यूट्रल नहीं है और यहाँ पे आदमी ही को सजा हो सकती है। The male must know that the women believe that she is lawfully married to him. आदमी को पता होना चाहिए, उसको बिलीफ होना चाहिए कि औरत को लगता है कि वो उससे शादी, अ, शुदा है वो। And it does not matter the man is married और अनमैरिड, चाहे वो पहले किसी से शादी किया हो नहीं किया हो, उससे फर्क नहीं पड़ता, बट इसके अंडर वो, अ, डेफिनेटली प्रोसिक्यूट किया जा सकता है। अब उसके बाद आते हैं एडल्टरी के ऊपर। एडल्टरी जो है वो सेक्शन 497 में डिफाइंड, अ, था, लेकिन अब जो है adultery is not an offence, but उस पर आएँगे। लेकिन इसका प्रिंसिपल जो है ना वो फिर भी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कई बार क्वेश्चंस जो है वो फिर भी एडल्टरी पे पूछ लिए जाते हैं डिस्पाइट द फैक्ट कि एडल्टरी अब एक ऑफेंस नहीं है। तो एडल्टरी का मतलब क्या होता था कि अगर कोई मेल है, आ, और वो सेक्सुअल इंटरकोर्स कर रहा है with the wife of another man without the permission of the husband of the wife, तो this man was said to have committed the offence of adultery. अब देखो इसको, मतलब इसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल किया क्यों गया, क्योंकि ये ना सिर्फ मेल को पनिश कर रहा था। इसके लिए इंपॉर्टेंट चीजें क्या है, आ, एक मिनट, हाँ, इसके लिए इंपॉर्टेंट चीजें क्या है एडल्टरी के लिए, आओ ये समझ लेते हैं। नाउ एडल्टरी के लिए आपको ये कहा गया कि हस्बैंड और वाइफ, ठीक है, there are two parties, husband and wife. Now इस वाइफ का एक सेक्सुअल इंटरकोर्स होता है विथ ए, ठीक है, ये इस, इस औरत का एक हस्बैंड है। तो आइडियली मैरिज में क्या होता है कि जो सेक्सुअल रिलेशंस होते हैं वो हस्बैंड और वाइफ के बीच में होते हैं। ऐसा कोई ओपन रिलेशन तो होता नहीं है कि जिसको जिसके मन में आ रहा है उसके साथ सेक्स कर रहे हैं, ऐसा नहीं होता, right. So husband and wife का जो रिलेशनशिप है उसमें है कि नाउ इसमें what happens that the wife has a sexual intercourse with some other person, some other man, ठीक है, ए के साथ। तो यहाँ पे इस वाइफ को तो पता है ना कि मेरा हस्बैंड, मेरा पति कोई और है, ऐसा तो है नहीं कि इसको पता ही नहीं है कि मेरा पति कौन है। सो वाइफ नोज, ए जो है ऑल्सो नोज ना, ए शुड नो कि the women that I am, you know, the women that I am, uh, making a sexual intercourse with is someone's wife, वो किसी की बीवी है। अगर ये ए को पता है, ठीक है, तो वन ए के पास नॉलेज है ठीक है। नंबर टू, ए ने परमिशन नहीं लिया हस्बैंड से। अब इसमें दो चीजें बहुत प्रॉब्लमैटिक है कि, अ, एक तो आप वाइफ को जो फीमेल है आप इसको प्रोसिक्यूट नहीं कर रहे हैं। मैं, मैं आपको ये बता रहा हूं कि क्यों एडल्टरी जो है, वाई वाज एडल्टरी स्क्रैप्ड। तो एडल्टरी के साथ प्रॉब्लम क्या था कि इसको कोई पनिशमेंट नहीं मिल रही, जो वाइफ है, जो औरत है, उसको कोई पनिशमेंट नहीं मिल रही, सारी पनिशमेंट जो है वो ए को दी जा रही है। ओके, तो ये एक सबसे बड़ा प्रॉब्लम है कि भाई आप आदमी को पनिश कर रहे हो, सेक्स तो दो लोग कर रहे हैं ना, तो वाइफ को भी पनिश करो, उसने भी गलत किया है, लेकिन वाइफ के लिए कोई पनिशमेंट नहीं था। सेकंड प्रॉब्लम है ये कि ए ने हस्बैंड से परमिशन नहीं लिया, मतलब कि अगर ए ने हस्बैंड से परमिशन ले लिया होता और हस्बैंड ने परमिट कर दिया होता कि हाँ ठीक है तुम कर लो, you want to have a sexual relationship with my wife, I am okay with it, तो दैट मीन्स कि आप ये जो हस्बैंड है इस वाइफ को एज हिज प्रॉपर्टी ट्रीट कर रहा है। मतलब आप परमि-, होते कौन हो परमिशन देने वाले कि कोई आए और वो मेरे साथ फिजिकल रिलेशनशिप बना ले, वो मैं डिसाइड करूंगा ना, या वो, वो फीमेल जो है वो डिसाइड करेगी, हम दोनों का कंसेंट मैटर करेगा। उसमें ये हस्बैंड कंसेंट कहां से दे दिया कि भाई वाइफ कर दे। तो ये, ये एक अलग प्रॉब्लम था कि भाई आप औरत को क्या किसी की प्रॉपर्टी समझ के रख लियो क्या कि आप, आप, आपकी प्रॉपर्टी, हस्बैंड की प्रॉपर्टी है। तो इन दोनों रिग्रेसिव ग्राउंड्स पे ही जो है एडल्टरी को फिर अब बोला गया, इसको स्क्रैप कर दिया गया। अब बोला गया कि एडल्टरी जो है वो कोई ऑफेंस नहीं रहेगा, ठीक है। So that is what is section 497 which deals with the offence of adultery. लेकिन अब ये एक चीज यहां पे और इंपॉर्टेंट क्या है कि ये जो सेक्सुअल इंटरकोर्स है ना, that should not amount to rape. ये रेप नहीं कर सकते, और रेप क्योंकि फिर अलग ही ऑफेंस है जो कि हम लोगों ने बॉडीली ऑफेंसेस के अंडर पढ़ा था, करेक्ट। तो, आ, ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल कर दिया गया है by Supreme Court in Joseph Shine versus Union of India, जो कि जिसका कि मैंने आपको अभी पूरा एक्सप्लेनेशन जो है वह, वो बताया, ठीक है। आ, और बाइगमी अगेन हम लोगों ने पढ़ लिया है, तो ये जो है वो थोड़ा सा उल्टा आ गया, बाइगमी बाद में भी आ गया, एंड, uh, बट एनीवे हमने बाइगमी जो है वो पढ़ लिया। So with this we come to end of all the important things that you needed to know, uh, for a basic understanding of criminal law. तो ये सारे ऑफेंसेस जितने भी हैं आपको हेल्प करेंगे लीगल प्रिंसिपल्स को समझने के लिए और जिस तरीके से आप इसको अप्लाई करोगे अपने प्रिंसिपल फैक्ट बेस्ड क्वेश्चंस के लिए। तो, uh, रिवीजन करते रहिए, अपने कॉन्सेप्ट्स को क्लियर रखिए and keep practicing. Now before we end the session, अब मैं आप लोगों को कुछ इंपॉर्टेंट चीजें जो है वो जरूर बताना चाहूंगा। StudyIQ आपके लिए लेके आया है एक मॉक टेस्ट सीरीज जो कि CLAT 2024 aspirants के लिए काफी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। ये आपके लास्ट के कुछ दिन बचे हुए हैं एग्जाम के लिए and this is the day और दिस इज द टाइम जहां पे कि आपको सबसे ज्यादा प्रैक्टिस की जरूरत है। ना प्रैक्टिस आप कहां से कर सकते हो? प्रैक्टिस करने का बेस्ट तरीका है आप इधर उधर बिल्कुल मत भटकिए और आप बस इंश्योर इतना करिए कि आपके मॉक टेस्ट जो है वो प्रॉपर हो, आप सेक्शुअल टेस्ट ले सको, क्लास नोट की पीडीएफ्स को जो हम जितना भी पढ़ रहे हैं आप उसको एक्सेस कर सको सो दैट आप, आपका रिवीजन जो है वो काफी जल्दी से हो जाए। तो आप इस मॉक टेस्ट सीरीज को जो है परचेज कर सकते हैं 2499 में एंड 2499 के लिए आपको सिर्फ और सिर्फ मेरा, अ, कोड जो है वो यूज करना है विच इज वैभव, और इसकी वैलिडिटी जो है वो रहेगी आपकी दिसंबर 2023 के लिए, क्योंकि जो एग्जाम है वो कंप्लीट हो चुका होगा बाय थर्ड ऑफ दिसंबर। ये सारे फीचर्स जो है वो आपको मिलेंगे ही मिलेंगे, लेकिन अगर आपको एक एक्सटेंडेड वैलिडिटी के साथ एक कोर्स चाहिए जहां पे कि आप ये सब कुछ पढ़, आपको ये सारी फीचर्स मिले, plus in addition to that आपको रिकॉर्डेड लेक्चर सीरीज भी मिले जिसमें कि आप अपने थ्योरी पार्ट को भी कवर कर सको, थ्योरी भी पढ़ सको, तो उसके लिए आप क्या कर सकते हो, आप हमारा एक स्मार्ट कोर्स जो कि क्रैश कोर्स प्रोग्राम है जिसकी वैलिडिटी अगस्त 2024 तक है, आप उस स्मार्ट कोर्स को परचेज कर सकते हो एट 7499। अगेन ये आपकी इफेक्टिव फाइनल प्राइस होगी जो कि आप ले सकते हो at by using the discount code which is Vaibhav. अगर आपके मन में कोई भी डाउट हो, कोई भी डिफिकल्टी हो आपको एनरोल करने के लिए, तो आप मुझे टेलीग्राम और इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हो। Thank you so much, and with this video we come to end of the theory part of criminal law. Uh, all the very best, take care, stay safe. This is Vaibhav Prakash. Goodbye.